हेलो फ्रेंड्स, आज का cake बिल्कुल हटके होने वाला है, क्योंकि जो मेरे पास ऑर्डर था, कस्टमर की डिमांड थी, उसमें क्रीम कम होनी चाहिए, चॉकलेटी होना चाहिए और बिल्कुल यूनिक होना चाहिए, सिंपल होने के साथ। तो चलिए आज वैसा ही सिंपल सा cake बनाते हैं। उसके लिए मैंने ये चॉकलेट बेस ले लिया है और उसमें मैंने चॉकलेट सिरप में थोड़ा पानी डाल के इसको सोक कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं ये चॉकलेट गनाश डाल रही हूँ। गनाश की recipe मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ। इसके ऊपर दूसरी लेयर रखेंगे और ऐसे ही हम तीनों लेयर को सेट कर लेंगे। थोड़े चॉकलेट गनाश को मैंने बीट कर लिया है, जिससे ये क्रीम फॉर्म में आ गया है और इससे हमने पूरे cake को कवर कर लिया है। अब इसको हम रफ सरफेस देंगे, ये देखिए इस तरीके से, और शाइन आप देख सकते हैं, चॉकलेट गनाश की शाइन कितनी अच्छी है। तो ये मैंने कोकोनट फ्लेक्स ले लिए, जिसमें मैंने थोड़ा सा गोल्डन डस्ट डाल लिया है, जिससे इसमें एक अच्छी सी शाइन आ जाए। तो हम किनारी किनारी पे ये कोकोनट फ्लेक्स डाल लेंगे, नीचे की किनारी किनारी पे, और थोड़ा सा इसके ऊपर भी स्प्रिंकल कर लेंगे। 30 मिनट के लिए cake को सेट करने ज़रूर रखें, वरना ये पूरा चॉकलेट से बना हुआ है तो मेल्ट हो जाएगा। मैं इसके ऊपर कोई डिजाइन नहीं बना रही हूँ, क्योंकि कस्टमर को बिल्कुल सिंपल cake चाहिए था, और क्योंकि हमने चॉकलेट गनाश से बनाया है तो इसमें क्रीम भी कम है। कस्टमर की हमने दो डिमांड तो पूरी कर दी, अब उनकी तीसरी डिमांड थी कि ये यूनिक भी होना चाहिए सिंपल होने के साथ। तो उसके लिए मैंने ये इसके चारों तरफ लाइट जला दी है। ये सेल वाली लाइट है, ये आपको किसी भी लाइटिंग वाली शॉप पे या गिफ्ट शॉप पे मिल जाएगी बड़े इजी वे में। तो इसको मैंने टेप की मदद से चिपका दिया है cake बोर्ड पे, और ये आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी लग रही है। ये देखिए लाइट जला के भी दिखा रही हूँ मैं आपको। और cake की शाइन तो कहना ही क्या, आप खुद देख सकते हैं ये कितना शाइन कर रहा है, और लाइट की वजह से और भी सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको ये फ्लेवर और ये आइडिया और ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.